क्लास सेवन चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे और उसका पहला पार्ट हम लोगों ने ख़त्म किया। आज हम सेवन चैप्टर Employment इसे हम ख़त्म करेंगे सेवन चैप्टर को। और नोट्स मैंने आपको भेज दिए थे क्लास दूसरे वाले आफ्टर करेक्शन, तो जो लास्ट में नोट्स मिले हैं वही वैलिड है, उनको ही आप यूज़ करना, ठीक है, उसमें करेक्शन सही से हो रखी है। चलो अब हम लोगों को जो टॉपिक पढ़ना है Employment चैप्टर में वो है distribution of employment by gender. अगर हम अपने इकॉनमी की बात करें तो जो Employment मिल रहा है जेंडर बेसिस पे हम लोग उसको डिफरेंशिएट करते हैं। तो self employment is a major source, ये तो आपको पिछले क्लास में बता ही दिया था मैंने आपकी कि जो सेल्फ Employment है वो मेजर सोर्स है, जहां पे मैन और वुमेन अगर मिलाया जाए तो मैन का जो है वो 52% है और वुमेन का जो है वो 56% है। कैजुअल वर्कर, मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में, कैजुअल वर्कर वो हैं क्लास जिनकी जॉब पक्की नहीं है, जिनको परमानेंट जॉब नहीं मिली है, वो कैजुअल वर्कर है। Accounts for second major source both man 29 और वुमेन 31। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा आप अंडरस्टैंडिंग रखो तो जो मैन का सोर्स है वो कम है क्लास सेल्फ Employment में भी, मैन का जो परसेंटेज है वो कम है क्लास कहाँ पे, कैजुअल वर्कर में भी। तो मैन का परसेंटेज ज्यादा कहाँ पे है क्लास, यहाँ पे ज्यादा है in case of regular salaried employees. मैंने बताया था, बताया था आपको कि रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉइज में men are found in greater proportion 20% whereas women found only 13%. तो अगर हम रेगुलर सैलरी की बात करें तो मैन का जो प्रपोर्शन है वो 20% है, जबकि वुमेन का जो प्रपोर्शन है वो ओनली 13% है। Okay, the reason for this could be skills requirement as regular salary job required skills. Class जो मैन है उनके पास ज़्यादा स्किल्स है क्योंकि क्लास हायर लेवल की उनकी लिटरेसी होती है। मैंने आपको बताया था कि जेंडर बायस्ड होता है हमारी इकोनॉमी में, जिसकी वजह से जो मेल्स हैं उनको ज़्यादा पढ़ाया जाता है और जिसकी वजह से जो रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज़ हैं उनमें मैन काम करते हैं। और वुमेन को तो आपको पता है क्लास की कई बार क्या होती है, लड़कियां जॉब करती तो हैं लेकिन आफ्टर मैरिज उनको जॉब छुड़वा दी जाती है, वो जॉब खुद नहीं करती हैं, जिसकी वजह से क्लास जो कंटिन्यू परमानेंट Employment है जो रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज़ में मेन का जो परसेंटेज है मैन का वो ज़्यादा है, इट्स 20%। तो आप ये टेबल देख लो, ये टेबल देख के क्लास आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ओके, तो जो मेल वर्कर है क्लास इसके अंदर आपको दिखेगा कि मेल वर्कर का अगर रेगुलर वर्कर में देखा जाए तो रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज जो है उसमें 20% है और सेल्फ एम्प्लॉयड में जो मैन का है वो 51% है और जो कैजुअल वर्कर है वो 29% है। अगर फीमेल की बात करें तो वही डेटा जो ऊपर लिखा हुआ है इसको मैंने इस डायग्राम के थ्रू समझा दिया है। सेल्फ एम्प्लॉयड में 56% है और बस रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज में वुमेन पीछे रह गई 13% और बाकी जो कैजुअल वर्कर उसमें भी वुमेन का जो शेयर है वो ज़्यादा है।
Distribution of self employ sorry employment by region. अभी तक हम लोगों ने जेंडर बेसिस पे डिफरेंशिएट किया मेल और फीमेल को जेंडर बेसिस पे। अब हम लोग बात करते हैं रीजन बेसिस पे। तो रीजन के बेसिस पे देखते हैं कि Employment कैसे मिल रहा है, कितना रोजगार रीजन के बेसिस पे लोगों को मिल रहा है। अगर हम बात करें self employment, it is a major source of livelihood in both urban area जो है 43% है और रूरल एरिया 56%। तो कहने का मतलब क्या है कि जो सेल्फ Employment है वो अर्बन एरिया में 43% है और जो रूरल एरिया में है वो 56% है। But in case of rural area self employed worker are greater majority of rural people are engage in farming on their own farmland. तो जो भी सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं वो मेजोरिटी लोग जो है वो फार्मिंग करते हैं, खेतीबाड़ी करते हैं अपनी जमीन पे, तो इसीलिए उनका शेयर जो है वो ज़्यादा है। अगर हम कैजुअल वर्कर की बात करें तो casual worker account for second major source of employment, यानी कि हमारे इकोनॉमी में जो सबसे ज़्यादा जॉब मिलती है लोगों को वो सेल्फ Employment में मिलती है, और सेकंड जो मिलता है वो कैजुअल वर्क वर्क फोर्स को, यानी कि जो कैजुअल लोग काम कर रहे हैं, तो 35% जो है क्लास वर्क फोर्स है, और कैजुअल वर्कर जो है urban areas accounts for fifty percent, fifteen percent only. तो कैजुअल वर्कर जो है क्लास अर्बन एरिया में वो क्लास कितना है, 15% है, और रूरल एरिया में है वो 35%, यानी कि कैजुअल वर्कर जो है वो रूरल एरिया में ज़्यादा है और अर्बन एरिया में जो है 15% है, क्योंकि ऑब्वियस है रूरल एरिया बड़ा है तो वहाँ पे परसेंटेज ज़्यादा है। अगर हम रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉय की बात करें, in urban area it is the second major source with 42% of workforce. तो जो अर्बन एरिया है, अर्बन एरिया उसके अंदर क्लास 42% ऑफ वर्कफोर्स जो है वो रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज है, यानी कि अर्बन एरिया में जो सैलरीड एम्प्लॉयज हैं वो 42% है। Okay, urban people have a variety of employment. देखो अर्बन पीपल जो है उनके पास वैरायटी ऑफ Employment अपॉर्चुनिटी है बिकॉज ऑफ एजुकेशन, पढ़े लिखे रहते हैं तो वो यहाँ से वहाँ दूसरी जॉब में शिफ्ट कर सकते हैं, अलग अलग तरीके का काम कर सकते हैं। Only 9% of rural people are engage in regular salaried employees due to literacy and lack of skills. तो जो परमानेंट वर्क है उसमें सिर्फ 9% रूरल लोग काम करते हैं, क्योंकि लिटरेसी जो है वहाँ बहुत ज़्यादा है और लोग कम पढ़े लिखे हैं, उनकी स्किल्स कम है, उनके पास ट्रेनिंग नहीं है इतनी, जिसकी वजह से उनके परसेंटेज जो है कम है। तो आपको कम से कम ये टेबल चार्ट इसको अच्छे से लर्न कर लेना है, टाइम लगेगा मैं जानता हूँ, सेकंड और सेवन चैप्टर जो है बड़ा चैप्टर है, इसमें टाइम लगेगा करने में, लेकिन आप कर लेना किसी भी तरीके से इस चैप्टर को टाइम देके, 2 दिन 4 दिन एक हफ्ता भी लगता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप एक हफ्ता देकर इस चैप्टर को लेकिन अच्छे से फिक्स कर लेना। ओके, नेक्स्ट है distribution of employment in different sector. अच्छा सॉरी, वो वही पहला वाला टॉपिक है, अब इसको डायग्राम समझा गया है। तो अर्बन वर्कर रखा हमने, यहाँ रखा रूरल वर्कर। अब हमने यहाँ पे मेल और फीमेल में नहीं बांटा है, रूरल और अर्बन में बांटा है। तो इस रूरल के अंदर मेल भी है फीमेल भी, और अर्बन के अंदर भी मेल भी है और फीमेल भी। तो अगर हम अर्बन वर्कर की बात करें तो अर्बन वर्कर में 43% लोग जो हैं अर्बन में वो सेल्फ एम्प्लॉयड है। रूरल में जबकि क्लास ये कितना है 56%, ये तो हमने पढ़ा पढ़ ही लिया था।
कैजुअल वर्कर की बात करें तो अर्बन एरिया में कैजुअल वर्कर है ओनली 15%, रूरल एरिया में कैजुअल वर्कर 35% है। और रेगुलर सैलरी एम्प्लॉयज जो है वो अर्बन एरिया में क्लास 42% है और रूरल एरिया में ओनली 9% है। जो हमने यहाँ पे टेबल में पढ़ा उसी को हम यहाँ पे क्लास चार्ट में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Okay, at present Indian economy is passing through tough time. आपको पता है क्लास इकोनॉमी बहुत टफ टाइम में जा रहा है अभी, बहुत मुश्किल है इकोनॉमी को सर्वाइव करना, लोगों का जो है इकोनॉमी को रन करना, ग्रो करना। But it is expected that our country will recover from the slow down very soon. All the working person engage in these divisions. तो आपको पता है क्लास तीन तरह की क्लास इकोनॉमी है। प्राइमरी मतलब इकोनॉमी में तीन सेक्टर्स हैं। प्राइमरी सेक्टर जिसके अंदर एग्रीकल्चर एक्टिविटीज आती हैं या non agriculture activities. Secondary sector class जिसके अंदर आता है manufacturing, electricity, gas, water supply and construction. तो ध्यान रखना कंस्ट्रक्शन जो है और जो मैन्युफैक्चरिंग है वो सेकेंडरी सेक्टर में है, और जो टर्चरी सेक्टर है उसके अंदर आता है class service sector, like includes trade, financial, real estate, professional service, hotel, transport, communication. It accounts contribute 26.8% of employment in economy. तो आप जरा देखो तो जो एग्री प्राइमरी सेक्टर है वो 48.9% Employment दे रहा है इकोनॉमी में, जबकि सेकेंडरी सेक्टर दे रहा है क्लास 24.3% और सर्विस सेक्टर जो दे रहा है क्लास वो दे रहा है 26.8%। अगर हम इसी चीज को डायग्राम में शो कर दें, एक मतलब कि सर्कल में इसको शो करें, तो प्राइमरी सेक्टर जो है, तो प्राइमरी सेक्टर में जो लोग काम करते हैं, जो लोग Employment ले रहे हैं प्राइमरी सेक्टर में, वो 48.9% है। सेकेंडरी सेक्टर में जो लोग Employment ले रहे हैं वो 24.3% है और टर्चरी में क्लास 26.8%। बच्चों ये बहुत बेसिक, अ, मतलब कि डेटा है जो आपको किसी भी इकोनॉमी के बारे में पता होना चाहिए हर एक इंसान को। तो आपको अपनी इकोनॉमी के बारे में ये पता होना चाहिए। प्राइमरी सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर, इसमें आज भी 48.9% लोग इंगेज हैं। अभी को, अभी की बात करें तो क्लास डेटा कुछ कम होगा, लेकिन टर्चरी सेक्टर में सेकंड नंबर पर है 26.8% और सेकेंडरी में जो है वो क्लास 24.3% लोग इंगेज है। अब नेक्स्ट है distribution of rural urban employment in different sector. तो डिस्ट्रीब्यूशन है क्लास रूरल अर्बन Employment का अलग-अलग सेक्टर में। तो अगर हम क्लास रूरल Employment की बात करें और अर्बन Employment की बात करें तो distribution of rural urban employment in different sector 2011-12 का डेटा मैं क्लास आपसे शेयर कर रहा हूँ। तो अब रूरल एरिया में जो काम मिलता है लोगों को, कितने लोग रूरल एरिया में हैं जो प्राइमरी सेक्टर में डिपेंड है, अर्बन एरिया में कितने लोग प्राइमरी सेक्टर में डिपेंड है। तो आप सबको पता है कि प्राइमरी का मतलब है एग्रीकल्चर, तो ऑब्वियस है, इट्स क्वाइट ऑब्वियस कि जो रूरल एरिया है उसमें एग्रीकल्चर करने वाले लोग ज्यादा होंगे। तो in rural area it's account 64.1%, यानी कि रूरल एरिया में लगभग 64% लोग जो है वो खेती-बाड़ी करते हैं।
और जो मैन्युफैक्चरिंग का काम है, इंडस्ट्री का काम है, वो 20.4% लोग करते हैं। और जो टर्चरी सेक्टर है, सर्विस सेक्टर क्लास गाँव में बहुत कम सर्विस सेक्टर है, like information technology, hotel service और जो कम्युनिकेशन सर्विसेज, ठीक है, ये सब ओनली 15.5% है। तो आप ये समझे कि रूरल एरिया में सबसे ज़्यादा प्राइमरी, सेकंड जो है वो क्लास सेकेंडरी है और टर्चरी सबसे लास्ट। अगर हम अर्बन Employment की बात करें तो अर्बन Employment में जो प्राइमरी सेक्टर है उसमें लोग 35% जो है काम करते हैं। तो आप ध्यान रखना कि अर्बन अगर हम बात करें अर्बन एरिया की, वहाँ पे जो मेजर सोर्स ऑफ इनकम है या आप ये कह लो कि मेजर सोर्स ऑफ Employment है अर्बन एरिया में, वो 58.3% है प्राइमरी सेक्टर में, सॉरी सॉरी टर्चरी सेक्टर में। यानी कि टर्चरी सेक्टर में सबसे ज़्यादा लोग काम करते हैं अर्बन एरिया में, और सेकेंडरी सेक्टर में क्लास जो सेकेंडरी सेक्टर है अर्बन एरिया का, उसमें क्लास जो काम करते हैं वो लगभग थर्टी फाइव परसेंट लोग जो काम आ, मतलब कि सेकेंडरी सेक्टर में जो है वो थर्टी फाइव, अच्छा ये क्लास यहाँ पे सेकेंडरी सेक्टर का है और ये है क्लास आपका एग्रीकल्चर, यानी कि प्राइमरी का सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट है, ठीक है, जो प्राइमरी है उसका सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट है, सेकेंडरी का जो है वो थर्टी फाइव परसेंट है। तो इसको आप देख लेना ठीक से, कॉपी में लिख लेना इसको बेहतर तरीके से, तो आ, क्लास अच्छा रहेगा। तो ये हो गया क्लास आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रूरल अर्बन। तो आप ये देखना कि जो रूरल एरिया है उसमें एग्रीकल्चर सबसे ज़्यादा है और अर्बन एरिया में जो एग्रीकल्चर है यानी कि जो प्राइमरी है वो सबसे कम है, सेकेंडरी 35% और टर्चरी जो है वो 58.3%। और जो अगर हम बात करें आ, ये रैंकिंग वन है, रैंकिंग टू है, रैंकिंग थ्री है रूरल एरिया में, और अर्बन एरिया में ये रैंकिंग थ्री है, ये टू है और ये वन है। तो बिल्कुल उल्टा चलता है रूरल अर्बन एरिया में। ओके, तो ये अच्छे से आप समझ लेना। अब आते हैं Employment इन रूरल एरिया। वही डेटा क्लास हम लोग जो है वो रूरल और अर्बन एरिया में जो हमने ऊपर बनाया है ना डायग्राम, उसको हम लोग यहाँ पे शो करेंगे। ओके, लिखा है कि 64.1% of workforce in rural area are engaged in primary sector, ये हमने पढ़ लिया देखो ऊपर 64.1%। 20.4% of rural worker are working secondary sector, यानी कि manufacturing industry, concentration, sorry construction and other division. और सर्विस सेक्टर की बात करें तो 15.5% ऑफ रूरल वर्कर जो है वो कहाँ काम करते हैं क्लास, सर्विस सेक्टर। तो आप यहाँ देख रहे हो कि सबसे ज़्यादा वर्कर जो है वो प्राइमरी सेक्टर में एंगेज है और सेकेंडरी सेक्टर में उससे कम, और टर्चरी सेक्टर यानी सर्विस सेक्टर में उससे कम। लेकिन ये कहाँ पे है क्लास, रूरल एरिया में। और अर्बन एरिया में क्लास जो है वो एग्रीकल्चर में सबसे कम 6.7 एग्रीकल्चर है, चाहे माइनिंग है, चाहे अदर एग्रीकल्चर एक्टिविटीज जो हमने सिक्स चैप्टर में पढ़ा वो सारी चीज़ें। सेकेंडरी सेक्टर में क्लास जो है वो 35% लोग एंगेज हैं और सबसे ज़्यादा जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में है, वो है 58.3%। यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर में सबसे ज़्यादा लोग जो है वो एंगेज हैं। ओके, Distribution of employment male female in different sector, तो अलग-अलग सेक्टर में मेल और फीमेल का क्लास क्या है यहाँ पे। The share of male female employment in different sector is shown with the help of percent of bar diagram. Class ये बार डायग्राम है जो उसमें हम लोग सिखाएँगे आपको कि अलग-अलग एरिया में किस तरीके से आप पता कर सकते हो कि जो मेल वर्कर है वो कहाँ कहाँ पे ज़्यादा इंगेज हैं, फीमेल वर्कर कहाँ कहाँ पे ज़्यादा इंगेज है। तो ये पहला है क्लास प्राइमरी सेक्टर, दूसरा है सेकेंडरी सेक्टर, तीसरा है टर्चरी सेक्टर, ठीक है। तो प्राइमरी सेक्टर, अगर हम देखो मेल वर्कर की बात करें तो मेल वर्कर ना अलग-अलग जगह काम करते हैं, एग्रीकल्चर ही नहीं, मेल वर्कर क्लास जो है सेकेंडरी सेक्टर में भी ज़्यादा काम करते हैं, टर्चरी सेक्टर में भी ज़्यादा काम करते हैं। तो मेल वर्कर की अगर हम बात करें तो उनका शेयर एग्रीकल्चर में जो है वो 43.6% है, जबकि 25.9% है सेकेंडरी सेक्टर में, और टर्चरी सेक्टर में क्लास मेल वर्कर का योगदान सबसे ज़्यादा है। तो आप ध्यान रखना जो मेल वर्कर है उनका एग्रीकल्चर में कम है, ठीक है, as compare to female worker, लेकिन बाकी सेकेंडरी और टर्चरी सेक्टर में मेल वर्कर का ज़्यादा है। मेल लोग ज़्यादा सर्विस सेक्टर में काम करते हैं और इवन बहुत ज़्यादा लोग जो है मेल वर्कर जो सर्विस सेक्टर में काम करते हैं, banking, insurance, shipping, hotel service, transportation, communication, उनमें ज़्यादा काम करते हैं मेल वर्कर। और इन फैक्ट्री में भी जो मेल वर्कर है वो ज़्यादा काम करते हैं। अगर हम फीमेल वर्कर की बात करें तो वो गाँव का जो शेयर, देखो हम जब फीमेल वर्कर की बात करते हैं तो ये रूरल अर्बन दोनों की बात करते हैं, यहाँ पे रूरल अर्बन और दोनों की बात चल रही है। तो अगर हम बात करें फीमेल की तो रूरल एरिया में फीमेल लोग बहुत ज़्यादा काम करती हैं, इवन घर की हर महिला जो है वो क्लास कहीं ना कहीं काम करती है, लेकिन अर्बन एरिया में ऐसा नहीं है। तो 62.8% पॉपुलेशन जो है रूरल एरिया की वो क्लास फीमेल, मतलब कि रूरल एरिया में लगभग फीमेल वर्कर का जो Employment कंट्रीब्यूशन है वो 62.8% है, और सेकेंडरी में ओनली 20%, टर्चरी में 17.2%। यानी कि जो फीमेल वर्कर्स हैं उनका 17.2% Employment जो आ रहा है वो आ रहा है टर्चरी सेक्टर से। वुमेन का 62.8% Employment जो आ रहा है वो आ रहा है प्राइमरी सेक्टर से, और 20% इनकम जो आ रहा है वो आ रहा है क्लास सेकेंडरी सेक्टर से। तो ये 62.8% जो है ये प्राइमरी सेक्टर का है। और आपने ध्यान रखना कि ज़्यादा इसलिए है कि गाँव में जो महिलाओं का इन्वॉल्वमेंट है वो ज़्यादा है, इसलिए। ओके, तो अब इसी चीज़ को अगर हम क्लास यहाँ एक्सप्लेन करें तो सेम वही चीज़ क्लास हमने एक्सप्लेन किया हुआ है। ये क्लास है male employment, 43.6% of male population is concentrated in primary sector, बिल्कुल वही लाइन लिखी गई है। तो आपको अगर चार्ट आप अच्छे से याद कर लो, डायग्राम आप अच्छे से याद कर लो, तो उसी चीज़ को नीचे एक्सप्लेन करना होता है आपने। 25.9% of male worker are engage in secondary sector, और सर्विस सेक्टर में क्लास लगभग 30.5, अ, मेल वर्कर है। तो यानी कि जो सर्विस सेक्टर है और जो सेकेंडरी सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है, उसमें मेल वर्कर का कंट्रीब्यूशन फीमेल से ज़्यादा है।
और एग्रीकल्चर में कम है। फीमेल वर्कर की बात करें तो एग्रीकल्चर सेक्टर में वो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है, वो 62.8% है, जबकि सेकेंडरी में ओनली 20% है और जो सर्विस सेक्टर है उसमें 17.2% है। इसमें एक लाइन लिखी है, एक क्लास पढ़ते हैं जरा क्या लिखा है। Women workers concentration is also very high in primary sector. 62.8% of the female workforce is employed in primary sector, whereas only 43.6% in male worker sector. Male, और it happens because men get opportunity both secondary and service sector. जो men है उनको ज़्यादा मौका मिलता है क्लास सेकेंडरी और सर्विस सेक्टर में जाने का, जबकि फीमेल्स को नहीं मिलता है। तो वो खेती बाड़ी ज़्यादा करती हैं, तो जिसकी वजह से उनका शेयर जो है एग्रीकल्चर प्राइमरी सेक्टर में ज़्यादा है। अच्छा, जॉबलेस ग्रोथ एक कॉन्सेप्ट है। जॉबलेस ग्रोथ ये क्या है? देखो, जॉबलेस ग्रोथ का मतलब क्या है, ध्यान से समझना क्लास इज वेरी इंपॉर्टेंट, और आजकल के जमाने में तो इसका लाइव आप एग्जांपल देख सकते हो। It refers to situation where GDP of an economy increases. देश की जीडीपी तो बढ़ रही है लेकिन बेरोजगारी भी बढ़ रही है। अब सवाल यह है सर, अगर देश में प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा है, देश की जीडीपी ज्यादा बढ़ रही है, तो बेरोजगारी तो खत्म होनी चाहिए ना, लेकिन बेरोजगारी भी बढ़ रहा है साथ में। यानी कि क्लास देश की जो जीडीपी है वो बढ़ रही है due to innovative technology without increase in the level of employment. क्यों? क्योंकि हर कंपनी तरक्की करना चाहती है, लेकिन वो काम इंसानों से नहीं कराना चाहती, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करती है, रोबोटिक सिस्टम का यूज़ करती है, यानी कि वो रोबोट से काम कराना ज़्यादा पसंद करते हैं, मशीन से काम कराना ज़्यादा पसंद करते हैं रेदर देन एम्प्लॉय से काम कराना। तो यानी कि ग्रोथ तो हो रहा है, क्यों? काम मशीन कर रही है, ड्राइवरलेस कार आ गए हैं, गूगल और टेस्ला जैसी कंपनी बिना ड्राइवर के गाड़ियां बना रही है, यानी कि गाड़ी रहेगी लेकिन ड्राइवर नहीं रहेगा। जैसे आप ओला उबर बुक करते हो, आप ओला उबर बुक करोगे, गाड़ी जो है वो आ जाएगी, गाड़ी के अंदर कोई बैठा नहीं होगा, आप बैठोगे आप चले जाओगे, गाड़ी आपको छोड़ देगी वहाँ पे। वहाँ का लोकेशन जीपीएस बहुत स्ट्रांग है, वहाँ की सड़कें अच्छी हैं। अब इंडिया में क्या है क्लास कि आप थोड़ी देर निकले और तुरंत पता चला गड्ढे में घुस गई गाड़ी, थोड़ी सी बारिश हो गई पानी बिल्कुल भर गया, सीवर जो है वो बिल्कुल भर गया, नाले खुल गए। तो ये सब प्रॉब्लम जो इंडिया में आती है, लेकिन बाहर कंट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। रोबोट से काम कराया जाता है क्लास, यानी कि मशीनें जो होती हैं, आप डिस्कवरी चैनल पे देखते हो, नेट जियो पे देखते हो, जो कंपनीज होती हैं बाहर की, वो बेसिकली रोबोटिक सिस्टम से, उनका एग्रीकल्चर में भी क्लास टेक्नोलॉजी है, इंडस्ट्री हर जगह टेक्नोलॉजी है। इवन क्लास शॉप्स पे इंसान नहीं बैठा रहेगा, नॉर्मली आप जाओगे पैसे कट कट जाएंगे आपके अकाउंट से, आप स्वाइप कर दोगे और जो पेमेंट है वो करके अपने घर आ जाओगे, दुकानदार नहीं बैठा होगा। यहाँ पे क्या है कि कोई ऐसे आप नॉर्मल आदमी अगर मॉल में घुस गया तो उसके पीछे पीछे गार्ड आ जाते हैं, कोई सामान उठा ले तो देखने लग जाते हैं उसको। तो ये जॉबलेस ग्रोथ का कॉन्सेप्ट जो है वो इंडिया में तो है ही है, लेकिन बाहर देशों में ज़्यादा है। तो यहाँ पे जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, टेक्नोलॉजी को यूज़ कर, वेंडिंग मशीन देख लो आप, वेंडिंग मशीन में आप पैसे डालते हो और सामान निकल के आ जाता है जो लेना हो। एटीएम मशीन देख लो class example of vending machine. तो आप मशीन से काम करना ज़्यादा पसंद करते हो, इससे जीडीपी तो बढ़ जाएगी, प्रोडक्शन तो बढ़ेगा, जीडीपी बढ़ेगा, और लेकिन बेरोजगारी होगी, तो वो हमारे देश के लिए अच्छा भी नहीं है। तो इसके कुछ मेरिट्स भी हैं तो कुछ डीमेरिट्स भी हैं। ओके, नेक्स्ट है चेंजिंग स्ट्रक्चर ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि हमारे देश का जो अनएम्प्लॉयमेंट का स्ट्रक्चर है। अच्छा एक बात आप जरा सब लोग मुझे बताओ, अर्बन एरिया में, सब लोग क्लास बताओ, अर्बन एरिया में, आई रिपीट अर्बन एरिया में सबसे ज़्यादा Employment कौन सा सेक्टर प्रोवाइड करता है, प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्चरी? अर्बन एरिया में सबसे ज़्यादा Employment कौन सा सेक्टर प्रोवाइड कराता है? Urban, I said urban. Class Gurleen गलत है आपका आंसर, अर्बन का टर्चरी सेक्टर होगा। अर्बन एरिया में टर्चरी सेक्टर है, टर्चरी सेक्टर अर्बन एरिया में, यानी कि सर्विस सेक्टर। अच्छा रूरल एरिया में सबसे ज़्यादा कौन देता है? रूरल एरिया में Employment जो लोगों को मिल रहा है वो सबसे ज़्यादा रूरल एरिया में क्लास कहाँ से मिल रहा है, कौन से सेक्टर से मिल रहा है? जो है रूरल एरिया में क्लास जो है बिल्कुल करेक्ट सबका रूरल एरिया में जो प्राइमरी सेक्टर है। लेकिन मैं बता दूं क्लास आपको कि हमारे देश में जो Employment का स्ट्रक्चर है वो चेंज होता चला जा रहा है। Structure of employment has been changed now. क्या जरा क्लास पढ़ के देखो, in India majority of population lives in rural area and the majorly depending on agriculture. वो लोग क्लास ज्यादातर कहाँ डिपेंड है? एग्रीकल्चर पे। It shows the highest percentage of people are getting employment from primary sector, जिसकी वजह से जो रूरल एरिया की बात करें तो हाईएस्ट Employment जो मिल रहा है वो मिल रहा है प्राइमरी सेक्टर से, लगभग 60%। But this percentage is continuously decreasing, but the urbanization, sorry, because of urbanization and shifting of people from rural to urban area. तो लोग धीरे-धीरे गांव से, विलेजेस से, रूरल एरिया से अर्बन एरिया में शिफ्ट करते चले जा रहे हैं। तो अगर वो गांव से, रूरल एरिया से अर्बन एरिया की तरफ शिफ्ट करते चले जाएंगे, गांव से क्लास अर्बन एरिया की तरफ अगर वो शिफ्ट करते चले जाएंगे क्लास, तो उस सिचुएशन में शिफ्ट करने की वजह से उस, उस सिचुएशन में जो लोग हैं, जो percentage of people working in primary sector in rural area has been decreasing, तो वो क्लास क्या हो रहे हैं, कम होते चले जा रहे हैं, वो कंटिन्यूसली कम होते चले जा रहे हैं। In urban area secondary and tertiary sector provide employment more than primary sector because people are engaged in manufacturing. Urban area में क्या है क्लास कि लोग मैन्युफैक्चरिंग में एंगेज हैं, लोग सर्विस सेक्टर में एंगेज है, तो मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस दोनों सेक्टर का कंट्रीब्यूशन मिलाया जाए तो वो प्राइमरी से ज्यादा है अर्बन एरिया में। क्लियर है यहाँ पे? आप चेक करके देखो, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास, सामने है, कॉपी निकालो फटाफट बना के देखो, वेरी इंपॉर्टेंट है क्लास, आपकी नॉलेज के लिए बहुत अच्छा है और एग्जामिनेशन में भी ये पूछा जा सकता है। ठीक है, टेबल बहुत जरूरी है याद रखना। बिफोर एग्जाम मैं सारा रिवीजन कराऊंगा, आप टेंशन मत लो, बट आप लोगों को सजेस्ट है क्लास, आप लोगों को मैं सजेशन दे रहा हूँ कि डेली बेसिस पे या हफ्ते में 3 दिन, कम से कम हफ्ते में 3 दिन जो है मॉर्निंग टाइम पे Economics को लर्न करो।
सर्दियां हैं, मैं जानता हूँ सर्दियां और बढ़ेंगी, कम तो होगा नहीं, और आपको पता है सर्दियां खत्म होंगी, आपके एग्जामिनेशन हो जाएंगे। तो आप लोग डेली बेसिस पे एक एक चैप्टर या हर हफ्ते में एक एक चैप्टर, हर हफ्ते में एक चैप्टर बहुत है, एक वीक में एक चैप्टर याद करना चालू करो। ये बड़े बड़े चैप्टर में चार्ट है, डायग्राम है, उनके अलग से कॉपी बना के रखो, ये सब बना के मटेरियल सब इकट्ठा रखो ताकि बिफोर एग्जाम पन्ना ना पलटाना पड़े, बिफोर एग्जाम टीचर की हेल्प ज़्यादा ना लेनी पड़े। ये सब काम आपको करके रखना है पहले से, ओके। तो जो प्राइमरी सेक्टर है उसमें लगभग 74.3% लोग इंगेज हैं प्राइमरी सेक्टर में, इंगेज थे 72 73 थ्री में। और आप इस टेबल का ना लास्ट में कंक्लूजन बताना, इस टेबल को पूरा पढ़ के क्या आप समझ रहे हो। तो मैं ये देख रहा हूं इस टेबल को कि 1972-73 में लगभग 74% लोग जो थे वो प्राइमरी सेक्टर में इंगेज थे, लेकिन 1999 और 2000 तक आते आते 60% हो गया, और 2011-12 में 42 8.9% हो गया, और अगला सेंसस जो 2021 में आने वाला है उसमें ये और कम हो जाएगा। तो आप क्या देख रहे हो? आप देख रहे हो धीरे धीरे खेती बाड़ी से लोगों का इंटरेस्ट कम होता चला जा रहा है, Employment जनरेशन कम होती चली जा रही है, लोग एग्रीकल्चर नहीं करना चाहते। वजह दो, दो है क्लास, लोग एग्रीकल्चर नहीं करना इसलिए चाहते हैं क्योंकि वो सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर में मूव होना चाहते हैं, पहली बात, ज़्यादा अर्निंग के लिए। और दूसरी बात, आप सबको पता है कि जो गांव से लोग धीरे धीरे शहर में मूव कर रहे हैं। एग्जाम्पल, मैं गांव में रहता था, खेती बाड़ी करता था, अब मैं शहर आ गया तो खेती बाड़ी थोड़ी करूंगा, मैं मैन्युफैक्चरिंग में काम करूंगा, सर्विस सेक्टर में काम करूंगा। समझ रहे हो बात को? तो इस वजह से जो कंटिन्यू और लोगों का क्लास जो खे, खेतों पे से काम करने से, फिजिकल वर्क करने से हटना है। भाई खेत पे काम करेंगे, फिजिकल वर्क काम करना पड़ेगा, मट्टी में काम करना पड़ेगा, मेहनत पसीना ज़्यादा करना पड़ेगा। सर्विस सेक्टर में क्या अपना ऑफिस में बैठे हैं, एसी में बैठे हैं, सिस्टम पे बैठे हैं, आराम से काम कर रहे हैं। तो हर माँ बाप चाहते हैं कि हर, जैसे मैंने देखा है जितना भी यहाँ पे, तो लोग कहते हैं भाई खेती बाड़ी मत करो, आप लोग नॉर्मल जो है इंडस्ट्री में जाओ, कंप्यूटर पे काम करो, ये प्रेफरेंस होती है। कौन माँ बाप कहता है अपने बच्चों को कि आप खेती बाड़ी करो? नहीं कहते कोई भी, समझ रहे हो बात को? तो जिसकी वजह से जो एग्रीकल्चर का परसेंटेज है वो दिन ब दिन जो है वो डिक्लाइन होता चला जा रहा है। एक दिन ऐसा भी आएगा कि हमें एग्रीकल्चर चीज़ें भी बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ेंगी। और इवन फार्मर्स भी खुश नहीं है, आपको पता है प्रोटेस्ट कितने चलते रहते हैं। अभी भी करंटली फार्मर जो है हरियाणा पंजाब की कंटिन्यू प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्लास दिल्ली में। तो ये सारी समस्या चल रही है। तो प्राइमरी सेक्टर पे डिपेंडेंस लोगों का हटता चला जा रहा है, क्योंकि प्राइमरी सेक्टर जो रोजगार दे रहा है वो कम दे रहा है। पहले 74.3% लोग जो है वो रोजगार के लिए प्राइमरी सेक्टर पे डिपेंड थे, अब वो सिर्फ 48.9% हो गया। अच्छा, सेकेंडरी सेक्टर में क्या ये बढ़ता चला जा रहा है, देखो यानी कि मैन्युफैक्चरिंग जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। The people getting more employment in manufacturing sector and it continuously increases from 1972 to 70, 1972 73 to 1919 1999 और 2000 तक ये हो गया 15.8% और दो ग्यारह बारह में ये हो गया लगभग 24.3%। टर्चरी सेक्टर की बात करें तो टर्चरी सेक्टर में जो जो डिपेंडेंसी थी लोगों की वो 14.8% था पहले, और क्लास 1999 और 2000 में ये 23.8% हो गया और 2011-12 में ये 26.8%। अगर हम टोटल बात करें, टोटल क्लास सबका 100% है, तो आप यहाँ से सिर्फ इतना ही समझ रहे हो। पहली बात तो आप ये समझ गए कि ये चीज़ है क्लास, ठीक है, ये ये Employment मिल रहा है क्लास। प्राइमरी सेक्टर में 48.9% है, सेकेंडरी में 24.3% है और टर्चरी में जो है वो 26.8% है। ये Employment का ट्रेंड है। तो सबसे ज़्यादा Employment जो है वो प्राइमरी सेक्टर में, फिर कम, फिर टर्चरी और लास्ट में क्या है क्लास सेकेंडरी। लेकिन आप ये देख रहे हो कि जो प्राइमरी सेक्टर में Employment का शेयर है वो धीरे-धीरे कम होता चला जाता है, जबकि सेकेंडरी सेक्टर और टर्चरी सेक्टर में जो Employment का ट्रेंड है वो कहीं ना कहीं धीरे-धीरे क्लास बढ़ता चला जा रहा है। ओके, तो टेबल खत्म। अब आते हैं क्लास एक कॉन्सेप्ट पे जो है casualisation and informalisation of workforce. मैंने पहले कहा था क्लास आपको वर्कफोर्स का मतलब ये है कितने लोग काम में इंगेज हैं, उनके पास कितना काम है, that is workforce. Workforce का मतलब क्या है, those who are working, those who have job, जिनके पास जॉब है वो वर्कफोर्स है। तो अब कैजुअलाइजेशन वर्क वर्कफोर्स क्या होता है, कैजुअलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स क्या होता है, सुन लो ढंग से जरा। Casualization of workforce means shift of self-employed and regular salaried employees to casual wage work. यानी कि जिनके पास अपना काम था, जिनके पास अपना बिजनेस था, वो धीरे-धीरे मूव कर गए कहाँ पे क्लास, रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज में। तो इसको बोलते हैं class casual wage work. Casual workers are defined as those, class casual किनको कहते हैं class, work for other in farm, किसी के फार्म में या non farm enterprise company, factory में, इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और उनके लिए उनको पैसा मिलता है। दे आर डेली बेसिस या पीरियडिक बेसिस, रोज मिलता है या एक पर्टिकुलर पीरियड मिलता है। It is due to lack of opportunity in organised sector, people start working in casual worker. भैया मुझे जॉब मिल ही नहीं रही है, परमानेंट जॉब मिल ही नहीं रही है, जॉब सिक्योरिटी नहीं मिल रही है, अच्छा पैसा नहीं मिल रहा, मेरी मजबूरी है कि मैं डेली बेसिस पे काम करूंगा। इन लास्ट फोर डेकेड्स, लगभग क्लास फोर्टी ईयर्स में, people have move from self employed and regular salaried employees to casual work. तो ये देखा जा रहा है कि लोग की जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, अपना खुद का काम है, लोग छोड़ के किसी के अंडर में काम कर रहे हैं, या फिर जो लोग पहले परमानेंट जॉब थी जिनकी वो जॉब छूट जा रही है, उनकी जॉब कंपनी से निकाल दिया जा रहा है। अभी देख लो कोरोना वायरस के चलते कितने सारे लोगों को जॉब से निकाल दिया गया, तो वो कैजुअल वर्कर बन गए। और informalisation of workforce refers to situation, ये तो कैजुअलाइजेशन हो गया। भाई सिंपल सी बात है, कैजुअलाइजेशन का मतलब ये है कि जब आपकी पक्की नौकरी थी उसको बंद करके, उसको हटा करके आपकी जो नौकरी लगी वो कैजुअल नौकरी लगी, तो ये क्लास कैजुअलाइजेशन है। ओके, आपकी डेली, आप पहले परमानेंट थे, अब आप कैजुअल हो गए, दैट इज कॉल्ड कैजुअलाइजेशन। या पहले खुद का काम था सेल्फ एम्प्लॉयड, अब आप कैजुअल हो गए, दैट इज कॉल्ड कैजुअलाइजेशन। और informalisation of workforce refers to situation where there is a continuous decline in the percentage of workforce in formal sector along with simultaneously rise in informal sector. तो जब लोग फॉर्मल सेक्टर से छोड़कर इनफॉर्मल सेक्टर में काम करने लगे तो वो बन जाता है क्लास इनफॉर्मलाइजेशन। जब लोग परमानेंट नौकरी छोड़कर कैजुअल नौकरी करने लगे, मजबूरी में ही ऑब्वियस है, तो उसको हम लोग बोलते हैं कैजुअलाइजेशन। और जब लोग फॉर्मल सेक्टर से जॉब छूट जाए लोगों की और इनफॉर्मल सेक्टर में जाने लगे लोग, तो उसको बोलते हैं क्लास इनफॉर्मलाइजेशन। अब मन में सवाल है सर ये फॉर्मल सेक्टर क्या होता है, तो मैं बताता हूँ आगे। देखो, फॉर्मल सेक्टर को ऑर्गेनाइज सेक्टर भी कहते हैं और इनफॉर्मल सेक्टर को अनऑर्गेनाइज सेक्टर भी कहते हैं। तो फॉर्मल सेक्टर क्या होता है? Formal sector refers to organized sector of the economy. It includes all the government department, public enterprise and private establishment which hire 10 or more worker. आप ध्यान रखना क्लास, जहां पर 10 या 10 से ज्यादा वर्कर, मैंने अपने क्लास कम्युनिटी टैब में क्वेश्चन भी पूछा था आपसे एक बार कि अगर 4 वर्कर काम कर रहे हैं तो ऑब्वियस है वो 4 वर्कर 10 से तो कम ही है ना, तो वो कौन सा सेक्टर है क्लास? इनफॉर्मल या अनऑर्गेनाइज सेक्टर। तो फॉर्मल और ऑर्गेनाइज सेक्टर वो सेक्टर है जहां 10 या 10 से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, 10 और more worker, those working in class organise sector are called formal worker. जहां पे 10 या 10 से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, ध्यान से सुनो, जहां 10 या 10 से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं उस सेक्टर को बोलते हैं ऑर्गेनाइज्ड या formal sector. Those working in organised sector are called formal worker, और उन वर्कर्स को क्या कहा जाता है? Formal workers. Government protect them in a various way through its labour law and they can trade unions, they form trade unions to protect their interest. However organised sector provides work just 7%। सोचो कितनी बुरी हालत है, सिर्फ 7% वर्कफोर्स जो है वो आपका ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करती है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करने का फायदा क्लास ये है, एक तो आपकी नौकरी परमानेंट है, दूसरी बात आपको जॉब सिक्योरिटी मिलती है, आपको इजीली निकाला नहीं जा सकता। अगर कोई गलत करता है आपके साथ, बिना समय के आपको निकालता है, बिना बात के आपको निकालता है, आपकी तनख्वाह रोक लेता है, आपका पीएफ नहीं देता है, या फिर आपका कोई भी अमाउंट जो इंटरेस्ट है आपका उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, तो अगर आप ऑर्गेनाइज सेक्टर में हो, अगर आप फॉर्मल सेक्टर में हो, तो वहाँ पे ट्रेड यूनियन रहता है और वो ट्रेड यूनियन जो है आपकी मदद करता है क्लास। बहुत सारे लेबर लॉ लगे हुए हैं, बहुत सारे नियम कानून हैं जिनसे आपको मदद मिलती है और कंपनी के ऊपर कार्रवाई होगी अगर उन्होंने अच्छे से आपके इंटरेस्ट का ख्याल नहीं रखा या कोई भी क्लास गलत एक्ट किया तो। लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर में क्या है, जहां 10 से कम लोग काम करते हैं और लगभग 90% जो है Employment वो पाई जाती है क्लास किसका, अनऑर्गेनाइज सेक्टर का, यानी कि इनफॉर्मल सेक्टर का। छोटे छोटे फार्मर्स हैं, हाउस होल्ड इंडस्ट्री, शॉप्स हैं, अदर सेल्फ Employment यूनिट है, वो बेसिकली क्लास जहाँ पे 10 लोग से कम काम करते हैं लोग, उनको बोला जाता है unorganised sector. It includes all such type of private enterprise which hire less than 10 workers beside farming and self-employment. Venture those working is unorganized sector are called informal worker. जो है ये जो लोग हैं क्लास काम कर रहे हैं ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, उनको बोला जाता है informal workers. Informal workers. Informal sector workers do not get regular income, they do not have any protection from the government. सरकार इनका कोई ख्याल नहीं रखती, कोई सरकार इनको प्रोटेक्शन नहीं देती। Such worker have risk of being dismiss without any compensation. Class आपको पता है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में अगर आपको जॉब से निकाला जाता है तो आपको अच्छा खासा रकम मिलता है, एक बड़ी रकम आपको दी जाती है, लेकिन ऐसा अनऑर्गेनाइज सेक्टर में नहीं है, ना ही कोई जॉब सिक्योरिटी है उसमें। ओके, तो अब फिर से बताओ जरा, इनफॉर्मलाइजेशन का मतलब क्या है? जब फॉर्मल सेक्टर से हटके लोग इनफॉर्मल सेक्टर में काम करने लगे इंडिया में, जो कि रेट बढ़ता चला जा रहा है, पक्की जॉब लोगों की जो है हट रही है, कंपनी वाले ज़्यादा पैसा नहीं दे पा रहे, जिसकी वजह से क्लास कच्ची जॉब जो है वो लोग ज़्यादातर कर रहे हैं। नेक्स्ट है class unemployment types in India. तो इंडिया का जो अनएम्प्लॉयमेंट टाइप्स है वो हम देख लेते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट टाइप्स इन इंडिया। तो unemployment can be classified as, जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो दो तरीका है, एक रूरल अनएम्प्लॉयमेंट और दूसरा है अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट। तो unemployment are of two types, first one is rural unemployment और जो दूसरा है वो है क्लास अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट। रूरल और urban. Around 70% of India's population lives in villages. मैं बता दूं क्लास, लगभग 70% जो है इंडिया की पॉपुलेशन वो गांव में रहते हैं, विलेजेस में रहते हैं। Agriculture is the single largest source of their livelihood, but agriculture suffer from a number of problem like dependency on rainfall, financial class problems या ओल्ड टेक्नोलॉजी। गांव में भी एग्रीकल्चर की हालत बहुत अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से क्लास गांव में भी बेरोजगारी होती है। तो अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या है क्लास, कि जहां पे लोग काम करना चाहते हैं और काम करने के लायक हैं, उनके पास काम नहीं है। Unemployment are of two types, rural and urban. तो रूरल अनएम्प्लॉयमेंट क्या है क्लास? रूरल अनएम्प्लॉयमेंट में सबसे पहला जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो है ओपन अनएम्प्लॉयमेंट। क्या होता है पढ़ते हैं जरा। In the agriculture sector there are large number of landless worker, जिनके पास खुद की जमीन नहीं है, who openly looking for work. Here the person are able to willing and are able and willing to work at prevailing wage rate. बच्चों प्रिवेलिंग वेज रेट मतलब जो करंट मार्केट में वेज रेट चल रहा है वो उसमें काम करने को तैयार हैं, but fail to get work, लेकिन वो क्लास काम उनको नहीं मिल रहा है। They can be seen and counted in terms of number of unemployed people. तो क्लास यहाँ पे ये खुले रूप रूप से क्लास क्या है, बेरोजगार है, इनको अनएम्प्लॉयड कह सकते हैं, जिनके पास जमीन नहीं है और जिसकी वजह से इनको काम नहीं मिल रहा है, दे आर डायरेक्टली अनएम्प्लॉयड। तो ओपन अनएम्प्लॉयमेंट खुलेआम जिनके पास काम नहीं है गांव में। अच्छा, सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है ये तो बेहतर समझ पाओगे ना आप। सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, अगर लोग किसी पर्टिकुलर सीजन में बेरोजगार हो जाते हैं, एक सीजन में काम है दूसरे सीजन में काम नहीं है, जैसे आइसक्रीम वेंडर, आइसक्रीम बेचने वाले गर्मियों में आइसक्रीम बेचते हैं, सर्दियों में उनके पास काम नहीं है। अभी गाँव में सर्दियों में कौन खाता है आइसक्रीम, ये तो अर्बन एरिया है जहाँ पे जो लोग हैं वो सर्दियों में भी आइसक्रीम खाना पसंद करते हैं, लेकिन रूरल एरिया में देखा जाए तो इसका रेट जो है वो बहुत कम है, ठीक है। तो लिखा है कि जो सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट है, mostly unirrigated land which is capable for giving only crop a year. कई कई क्लास कोई कोई ज़मीन ऐसी होती है जहाँ पे एक साल में एक ही खेती, एक टाइप की खेती होती है, तो बाकी टाइम के लिए वो बेरोजगार रहते हैं। और farmer remain unemployment from three to eight months in a year. तो बाकी जो ती-, जो क्लास चार पाँच महीने खेती बाड़ी होती है, बाकी सब क्लास वो बेरोजगार है, उनको काम नहीं मिलता है। They have not tried to find any alternative occupation for themselves in this period. तो वो लोग क्लास क्या करते हैं, कुछ और काम करना भी नहीं चाहते। गाँव के लोग इतना ज़्यादा पैसों के लिए वो अहमियत नहीं देते, तो वो इतना ज़्यादा काम नहीं करना चाहते। तो जो बेरोजगार हैं जिस टाइम पे काम नहीं है, वो कोई दूसरा काम कर सकते हैं, like road building, brick making, house construction, digging well, ठीक है, कुएं की खुदाई करना क्लास, या, अ, ईंट बनाना, बिल्डिंग बनाना, रोड मतलब रोड बनाना, कंस्ट्रक्शन काम करना, ठीक है, etcetera. Out of laziness of farmers fail to utilize their time, so they are employed, unemployed, sorry, they are employed, uh, unemployed for certain season और एम्प्लॉयड फॉर सर्टेन सीजन, बात एक ही है। तो किसी सीजन में वो अगर बेरोजगार हो गए, एक टाइम के लिए रोजगार, एक टाइम के लिए बेरोजगार है, तो उसको बोलते हैं seasonal unemployment. Disguised unemployment, macro में पढ़ा रखा है मैंने क्लास। डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट मतलब क्या है, इसे हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी कहा जाता है। लिख लेना क्लास आप कहीं पे, इसको हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी कहा जाता है। जिस काम को करने के लिए चार लोगों की जरूरत है, अगर उस काम को छह लोग कर रहे हैं तो जो दो लोग उस काम को कर रहे हैं वो बेरोजगार ही माने जाएँगे। इस टाइप के अनएम्प्लॉयमेंट को कहा जाता है disguised unemployment. In India, there is too much pressure of population on land. As a result, productivity per person fall. Disguised unemployment occurs when the number of workers engaged in a job is much more than actually required to accomplish. किसी काम को करने के लिए जितने लोगों की जरूरत है उससे ज्यादा लोग अगर उस काम को कर रहे हैं तो ऐसे Employment को हम लोग डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। क्लास सेकंड थर्ड है urban unemployment. This, uh, the unemployed in the urban area have, uh, increased considerably over the year. Class जो अर्बन एरिया में है वो लोग क्लास बेरोजगार होते चले जा रहे हैं। The number of urban unemployed registered in employment exchange has, देखो एक Employment एक्सचेंज होता है जहाँ पे क्या होता है, आप रजिस्टर्ड करते हो खुद को और जहाँ भी जॉब खाली होती है आपको क्लास वो जॉब दे देते हैं। और उस Employment एक्सचेंज की माने तो आठ गुना ज़्यादा लोग बेरोजगार हो गए हैं। नाइनटीन सिक्सटी वन में बत्तीस लाख लोग थे जो बेरोजगार थे और दो हज़ार आठ में ये बढ़ गया क्लास दो लाख सत्तर, दो सत्तर लाख, सॉरी 270 लैक्स, ठीक है, 270 लैक्स जो है वो अनएम्प्लॉयड लोग हो गए, जो कि पहले कितने थे क्लास ये ओनली 32 लैक्स। ओके, तो यानी कि बेरोजगार की संख्या जो है बढ़ती चली जा रही है। ये समस्या तो आप भी देख रहे हो इकोनॉमी में, बेरोजगार कितने बढ़ते चले जा रहे हैं क्लास, लोग बेरोजगार हो रहे हैं, इवन पढ़ने लिखने के बाद भी काम लोगों को नहीं मिलता। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ बेटा अपने स्किल्स को डेवलप करो, चाहे कोई भी चीज़ आपको आती है, चाहे कोई भी चीज़ है, खाना पकाना अच्छे से आता है, गाना अच्छे से गाना आता है, ब्लॉगिंग अच्छे से करना आता है, किसी को इंसल्ट भी अच्छे से करना आता है, तो भी कुछ भी करना आता है क्लास में, टैलेंट को क्लास बनाए रखो। यूट्यूब पे आपको पता है क्लास की बहुत सारे लोग रोस्ट करते हैं वीडियो को, उससे पैसा कमाते हैं। बहुत लोग खाना पका के अपना, अ, वो टैलेंट दिखा के, यूनिक चीज़ें करके, फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी, कुछ भी चीज़ करो आप, हर चीज़ से पैसा कमा सकते हो। टैलेंट अपना जो है अपने पास रखो, सिर्फ किताबी ज्ञान से कोई ज़्यादा फायदा होने वाला नहीं है, ओनली बुकिश नॉलेज से नहीं। आप नॉलेज लो जो आप रियल लाइफ में इंप्लीमेंट कर सको, जिसकी वजह से आपको काम मिले। अगर आप मुझे दस हज़ार कमा के दोगे तभी मैं आपको छः हज़ार रुपये दूंगा। कहने का मतलब क्या है कि भैया अगर आप दूसरों का काम कर सकते हो तो उसको पैसा कमाने में मदद कर सकते हो, तो ही वो आपको नौकरी देगा। उसे आपके डिग्री से, उसके आपके नब्बे सौ नंबर से ज़्यादा लेना देना नहीं है, उसको आपका टैलेंट से लेना देना है कि आपको आपका टैलेंट कितना है। तो अर्बन एरिया में देखो इंडस्ट्रियल अनएम्प्लॉयमेंट है अर्बन एरिया में, यानी कि इंडस्ट्री में लोगों की डिमांड जो है वो कम है और सप्लाई ज़्यादा है, लेबर सप्लाई ज़्यादा है, तभी बेरोजगारी है। Those illiterate person who are willing and able to work in factories, industries in urban area but cannot find work, rapid rise in population and population का तेजी से बढ़ना और रूरल अर्बन क्लास माइग्रेशन, गांव से लोग छोड़ के शहर में आ जाते हैं, जिसकी वजह से क्लास जॉब की कमी शहर में पड़ जाती है। Increase so industrial unemployment is has also increase. Educated unemployment, a serious problem, horrifying kind of unemployment. यार अब इंसान क्या करे सर, हम पढ़ लिख के भी जॉब नहीं मिलेगा तो हम क्या करें? हॉरिफाइंग है ना क्लास कि पढ़ लिखने के बाद भी जॉब अगर नहीं मिलेगा सर तो अब क्या करें, क्या फायदा उस चीज का। The most horrifying kind of unemployment is when educated youth are unable to find appropriate job to suit their qualification. With an improvement in education of the time, skilled workers have increased in number, but the number of available jobs has not increased. Skilled worker बढ़ते चले जा रहे हैं लेकिन जॉब्स ही नहीं बढ़ रही हैं, इसकी वजह से एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट है। और एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट कुछ ये भी वजह है कि पढ़ाया जो जाता है उसका जॉब से कोई लेना देना नहीं है, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बच्चों को कराई नहीं जाती, सिर्फ स्कूल के टीचर। क्लास में आपको बिल्कुल ट्रुथ बता रहा हूँ, ये बिल्कुल कड़वा सच है। दसवीं क्लास तक बच्चा पास होता है सिर्फ स्कूल के टीचर से ट्यूशन लगवा के। स्कूल के टीचर से बच्चा ट्यूशन लगवा लेता है, स्कूल का टीचर के हाथ में पेपर होता है, वो बच्चों को उसी पेपर को लीक कर करके पास कर करके दसवीं तक पहुंच जाता है। अब दसवीं तक तो वो पहुंच गया, लेकिन दसवीं में हमारे यहाँ होता है बोर्ड एग्जाम्स। तो बोर्ड एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछने वाला इंसान अलग है, आपने ट्यूशन जिससे लगवाया है वो वो इंसान अलग है, फिर भी वो धमकी देता है कि बीस नंबर प्रैक्टिकल के मेरे हाथ में मैं दूंगा। यानी कि वो यही कर करके बच्चों को अपंग बना रहा है और उनको पढ़ने नहीं दे रहा है। ये मेजर केसेस हर जगह आपको देखने को मिलता है। भेदभाव किया जाता है बच्चों के साथ।
माँ बाप से बोला जाता है इनडायरेक्टली कि मेरे पास ट्यूशन लगवाओ, और जब भैया जब पेपर भी उसी के हाथ में है, आंसर भी उसी को देना है, नंबर भी उसी को देना है, वो घर बुला के बच्चों का आंसर लिखवा के उनको नंबर दे देता है। ये है विकलांग बनाता है हमारे एजुकेशन सिस्टम को, जिसकी वजह से बच्चा अपना दिमाग का कुछ सोचता ही नहीं। ट्यूशन लगवा ले यार, मास्टर से पास कर ही देगा मास्टर। ये है समस्या। दूसरी बात, ट्रेनिंग आपको दी नहीं जा रही, आप किताबें पढ़ रहे हो, ओल्ड चीज़ें पढ़ रहे हो, पुराने लॉ, सोचो 2011 का डेटा पढ़ रहे हैं, तब क्या करें? ये चीज़ें syllabus में हमारे हैं, हमें पढ़ना पड़ेगा। मैं बोलूँ नहीं मैं ये नहीं पढ़ाऊंगा आपको, मैं नया पढ़ाऊंगा आपको, नंबर नहीं मिलेगा। आप बोलो नहीं सर आप वही पढ़ाओ जो हमारे पेपर में आएगा। ये हमारे एजुकेशन सिस्टम को चेंज करना पड़ेगा। हमें और आप, हम और आप तभी बदलेंगे जब सिस्टम बदलेगा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, देखो क्या होता है आगे जाके, वो तो पता चलेगा इंप्लीमेंट कैसे करता है। अनाउंस तो ये बड़े धूमधाम से करते हैं, मीडिया भी इनकी अपनी है, लेकिन जो रियल लाइफ में एप्लीकेशन हो रहा है वो पता नहीं। टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट, भैया नई नई तकनीक आती चली जा रही है, इंसानों का काम हटता चला जा रहा है। मशीन आ रही है, मशीन काम करेगा, एम्प्लॉय घर बैठेंगे। समझ रहे हो बात को? This type of unemployment take place every time technology upgrade and existing workforce is unable to cope with new technology. नई नई तकनीक के साथ हैंडल नहीं कर सकता। आजकल इतनी नई नई मॉडर्न टेक्नोलॉजी चल रही है, पुराने लोग काम ही नहीं कर पाएंगे भाई। जिन्होंने बीटेक किया था बीस साल पच्चीस साल पहले, आज जो टेक्नोलॉजी बदल गई वो क्या कर पाएंगे। जिन्होंने अकाउंटिंग सीखी थी तीस साल पहले, आज शायद वो इतनी अच्छी अकाउंटिंग ना कर पाए। If the skill required to meet the new technology do not match the existing skills, तो एम्प्लॉय क्या हो जाते हैं क्लास, बेरोजगार हो जाते हैं। तो नई नई टेक्नोलॉजी जो है वो अडॉप्ट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से वो बेरोजगार हो जाते हैं। अब अनएम्प्लॉयमेंट के कारण क्या है, ये आप सबको बेहतर पता है। स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ, भैया इकोनॉमी ही ग्रोथ नहीं हो रहा, पावर नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, 24 घंटे बिजली होनी चाहिए वो नहीं है, इंडस्ट्री में बिजली की कमी है, सड़क अच्छी नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम अच्छा नहीं है, आईटी नहीं है, कम्युनिकेशन नहीं है। कितना खराब आईटी। आप कभी कोशिश करना, अभी तो शायद आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, कभी आप सीबीएसई को कॉल करके देख लेना, मजाल जो क्लास 3-4 दिन से पहले आपका कॉल लग जाए। सरकार को सरकारी किसी नंबर पे कॉल करके देखना, कोई कॉल, सोचो सरकार कॉल नहीं करेगा। सबसे बड़ी बात खुद सोचो क्लास, सीबीएसई से सेंट्रल क्लास बोर्ड एजुकेशन का साइट हैंग कर जाता है जब बच्चे, जब 10 लाख बच्चे अपना रिजल्ट देखते हैं। इससे बड़ी शर्म की क्या बात होगी सीबीएसई के लिए कि 10 लाख बच्चे जब एक साथ पेपर देख रहे हैं तो इनकी वेबसाइट ही हैंग कर जाती है। मतलब इनकी सोचो क्या खराब टेक्नोलॉजी है। वहीं पे अमेजॉन जैसे प्राइवेट प्लेयर्स, यहाँ पे अगर 10 करोड़ लोग भी एक साथ शॉपिंग करते हैं तो मजाल इनकी साइट हैंग कर जाए। बिल्कुल आप कभी शॉपिंग करोगे हैंग नहीं करेगा बिल्कुल। कहने का मतलब टेक्नोलॉजी जो है वो सरकार कहाँ यूज़ करती है, नहीं सब करप्शन होता है। टेक्नोलॉजी यूज़ करती ही नहीं सरकारी कुछ भी, सरकारी काम सब लेट होगा, कोई भी टाइम पे काम नहीं होगा, तो ग्रोथ ही नहीं हो रहा इकोनॉमी का, तो लोग कहाँ से ग्रोथ करेंगे? समझ रहे हो बात को? मैं कोई इसी सरकारी काम में गया, मेरे 2 दिन खराब हो गया, अगर यही 2 दिन मेरे खराब नहीं होते तो मैं कुछ ना कुछ इकोनॉमी में पैसे कमाता, जॉब करता, अपने जहाँ पे जॉब करता हूँ छुट्टी नहीं लेता, तो प्रोडक्शन बढ़ता ना। तो सोचो इस तरह से कितने नुकसान लोगों के होते हैं। इकोनॉमी अगर ग्रोथ करेगी, सरकार टेक्नोलॉजी देगी, सरकार फैसिलिटी देगी, जाहिर सी बात है अगर इकोनॉमी ग्रोथ करेगी तो लोगों को रोजगार मिलेगा, लोग बेरोजगार नहीं होंगे। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, मैंने आपसे कहा था ये वाला पॉइंट आप कहीं भी ऐड कर सकते हो। इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ती चली जा रही है कि जो जॉब्स निकलती हैं वो बहुत कम है। अभी सरकार की जॉब निकलती है, सरकारी जॉब निकलती है हज़ार पोस्ट के लिए, एप्लीकेशन देते हैं तीस लाख लोग। अभी तीस लाख लोग हज़ार पोस्ट के लिए एप्लीकेशन देंगे तो आप सोच लो क्लास उनतीस लाख निन्यानवे हज़ार लोगों को तो पक्का है कि वो बेरोजगार होंगे, उनको जॉब मिलेगी ही नहीं। क्यों? पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, रिसोर्सेज लिमिटेड है, वांट्स अनलिमिटेड है, कैसे काम चलेगा? ओवर डिपेंडेंस ऑन टेक्नोलॉजी, भैया ज़्यादातर टेक्नोलॉजी पर डिपेंड रहोगे तो लोग बेरोजगार हो जाएंगे, सीधी सी बात है। अगर टेक्नोलॉजी आएगी तो लोग बेरोजगार होते हैं। आपको पता है क्लास की बाहर देश की जो बुलेट ट्रेन है विदाउट ड्राइवर चलती है वो, तो बिना ड्राइवर अगर चल रही है वो ट्रेन, तो आप सोच लो कि अगर वो ट्रेन अगर टेक्नोलॉजी से नहीं चलता, कोई इंसान चलाता उसे, तो शायद किसी लोगों को काम मिल रहा होता, कुछ लोगों को रोजगार वहाँ मिल रहा होता। तो जो नई नई टेक्नोलॉजी आती है क्लास, ये कहीं ना कहीं डिमांड की लेबर को ख़राब कर देती है, हटा देती है। हमें एम्प्लॉय नहीं चाहिए, हमें रोबोट चाहिए, मशीन चाहिए। अंडर डेवलप एग्रीकल्चर, हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत ख़राब है, जिसकी वजह से लोगों को रोजगार जो है वो नहीं मिलता, प्रॉपर इरिगेशन फैसिलिटी नहीं है, प्रॉपर क्रेडिट फैसिलिटी नहीं है। हमने चैप्टर नंबर सिक्स में पढ़ा कि रूरल क्रेडिट फैसिलिटी में कहाँ कमी है। Indebtedness of farmer leads to slow growth of agriculture, बहुत ज़्यादा कर्जा फार्मर के ऊपर होने से हमारा जो एग्रीकल्चर है वो स्लो ग्रोथ करता है। अगला है क्लास डिफेक्टिव एजुकेशन सिस्टम। तो ये तो मैंने आपको पढ़ाई दिया कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें डिफेक्ट है। The prevailing education system in India is full of defects and is failed to make any provision for providing technological and vocational education. As a result, educated people are unable to meet the requirement of the firm. तो पढ़े लिखे होने के बाद भी जो इंडस्ट्री को चाहिए, जो फर्म को चाहिए, हम वो दे ही नहीं पाते। तो बच्चा पढ़ लिखने के बाद भी इंडस्ट्री के लिए कैपेबल नहीं है। क्यों? जो पढ़ाया गया वो अलग, जो इंटरव्यू में पूछा गया बिल्कुल अलग है, वो उससे बिल्कुल मैच ही नहीं खा रहा। बच्चा कहता है हमने तो बारहवीं तक तो कुछ और ही पढ़ा था अकाउंट्स में, पूछ तो कुछ और रहे हैं ये लोग, कैसे काम चलेगा। तो हमको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देनी चाहिए, जो ज़रूरत है वो पढ़ाना चाहिए। इतने सारे कॉन्सेप्ट ऐसे हैं क्लास पूरी बुक में जो कोई मतलब नहीं है उसका, लेकिन फिर भी वो चीज़ आपको पढ़ा रहे हैं, रट्टा मरवा रहे हैं। क्योंकि क्लास रट्टा मारने के लिए दिमाग नहीं चाहिए, रट्टा मारने के कंप्यूटर है, कंप्यूटर का स्टोरेज है, उसके अंदर डेटा स्टोर करो। लेकिन नहीं, जो पुराना चलता आ रहा है वही सरकार को भी एजुकेशन पे कुछ खर्चा करना नहीं, सरकार को चल अलग अलग मुद्दे हैं सरकार के, अलग अलग मसले हैं सरकार के, और जिससे उनको वोट बनाना है, तो इन सर, इस पर सरकार को काम करना चाहिए। एजुकेशन सिस्टम अच्छा हो जाएगा ना तो लोगों को रोजगार मिलने लगेगा। Joint family system, joint family में क्या होता है क्लास, काम करने वाला एक है और खाने वाले दस हैं। In joint families there is a high tendency of survive on joint income without work. काम नहीं करते क्लास, एक ही इंसान काम कर रहा है, सब लोग मिलकर जॉइंट फैमिली में रहते हैं और, और जॉब नहीं करते। लेस सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट, लोगों के पास इनकम ही कम आती है, लोग बचाते ही कम है, लोग बचाएंगे कम तो इन्वेस्टमेंट भी कम करेंगे, और अगर इन्वेस्टमेंट कम होगा तो फैक्ट्रीज कम खुलेंगी और रोजगार भी कम मिलेगा लोगों को। तो लोग बचाते कम क्यों है? क्योंकि लोगों की इनकम कम है। तो ये इन सब कारणों की वजह से भी बेरोजगारी आती है। क्लास नेक्स्ट है यहाँ पे सोर्सेस रेमिडल मेजर फॉर अनएम्प्लॉयमेंट, अब करना क्या चाहिए? रेमिडल मेजर में रेमेडीज क्या क्या है, बेरोजगारी को कम कैसे किया जाए? पहली बात, प्रोडक्शन को बढ़ाओ। प्रोडक्शन बढ़ाओगे, प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा, मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा होगी, लोगों को रोजगार ज़्यादा मिलेगा, डिमांड बढ़ेगी और इनकम भी लोगों की बढ़ेगी। More importance to employment programme, सरकार को रोजगार देने के प्रोग्राम बनाना चाहिए। सरकार को अपनी नीति आयोग की मीटिंग में जो भी प्रोग्राम्स हैं उनको बनाना चाहिए। इरिगेशन फैसिलिटी देनी चाहिए, सड़क अच्छी देनी चाहिए, फ्लड कंट्रोल होना चाहिए। पता है क्लास फ्लड आता है, लोग कुछ ऐसे स्टेट्स हैं, कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ कंटिन्यू फ्लड आता है, तटीय एरिया जो है, गुजरात मान लो, ठीक है, उड़ीसा मान लो, ठीक है, या बंगाल आप मान लो, या आंध्र प्रदेश मान लो, तमिलनाडु मान लो, केरला मान लो, इन जगह फ्लड आता रहता है, तरक्की करते हैं, फ्लड आ जाता है, सारी चीज़ बह गई, सारी इकोनॉमी क्लास तहस नहस हो गई, फ्लड आ गया, हर साल आता है। पावर अच्छी नहीं है class, electric, electricity power, agriculture, rural electrification, गांव में अभी भी क्लास बिजली प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंची है। तो ये सब चीज़ अगर पहुंचेगी तभी तो रोजगार मिलेगा। भाई बिजली नहीं रहेगी, अगर अभी लाइट ही नहीं होती तो ऑनलाइन सिस्टम ही नहीं होता, मैं कहाँ पढ़ा रहा होता आपको। तो ये कहीं ना कहीं रोजगार देता है। एजुकेशन सिस्टम में इंप्रूवमेंट लाने की जरूरत है, हालांकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है उस पर खरी उतरती है, देखते हैं वो एप्लीकेबल होता है कि नहीं। एक्सपेंशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस, तो जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज है जो लोगों को रोजगार देती है, आप वहाँ जाके खुद को रजिस्टर करते हो और वो आपकी जॉब लगवाते हैं, उसको बढ़ाना चाहिए। और असिस्टेंस का मतलब क्लास होता है हेल्प, तो more help to self employed people. भैया जो खुद का काम कर रहा है ना, सरकार को उसे और मदद देना चाहिए ताकि वो अपना काम को बढ़ाए और वो 10-5 लोगों को अपने यहाँ पे नौकरी पे रखे ताकि लोगों को रोजगार मिले। वो खुद का बिजनेस जो चला रहा है ना, वो 4 लोगों को रोजगार पे रख सकता है, तो उसको सरकार को इम्प्रूव करना चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए, ये वही पॉइंट है क्लास, रोड, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब चीज़ क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी अगर होगी तो इंडस्ट्री अच्छे से काम करेगी, बिजली मिलेगी, सड़क मिलेगी, ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होगा, कम्युनिकेशन अच्छा होगा, बैंकिंग सिस्टम अच्छा होगा, इंश्योरेंस सिस्टम अच्छा होगा, तो लोगों को रोजगार मिलेगा, फैक्ट्री इंप्रूव करेंगी, लोगों को रोजगार भी मिलेगा। और इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना चाहिए सरकार को, ताकि लोग जो है वो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करें, इन्वेस्टमेंट करें, पैसा बचाएं, इन्वेस्ट करें, इन्वेस्ट करने से इकॉनमी की इनकम जो है वो बढ़ेगी। ये सारे पॉइंट्स है क्लास, कोई भी 4-5 पॉइंट आप अच्छे से लर्न कर लेना, वैसे ये ऐसी चीज़ है जो आपको इजीली लर्न हो जाएगा। अब सर ये जो लोग रोज बेरोजगार होते हैं उनका डेटा कहाँ से आता है? Currently unemployment data is collected by several departments and ministry of India. तो जो डेटा कलेक्ट करने वाली एजेंसीज है वो क्लास 2 तो पहले से पता है आपको, पॉपुलेशन सेंसस जो हर 10 साल में होता है, 2021 में अगला जो सेंसस आएगा। और एम्प्लॉयमेंट सर्वे होता है एनएसएसओ, पढ़ा होगा इलेवेंथ में, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस, ठीक है, NSSO, it is first conducted in 1955 और since 72 73 it is conducted every 5 year. हर 5-5 साल में डेटा कलेक्ट किया जाता है देश के लिए। पूरा डेटा, देश में कितने लोग बेरोजगार हैं, किस किस सेक्टर के लोग कहाँ काम कर रहे हैं, कितने लोग किस सेक्टर में काम कर रहे हैं, कितने लोग बेरोजगार हैं, मेल का, फीमेल का, रूरल का, अर्बन का, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्चरी, ये सब जो हमने अब तक पढ़ा वो सारा डेटा एनएसएसओ और पॉपुलेशन सेंसस कंडक्ट करती है। पॉपुलेशन 10 साल में सेंसस कंडक्ट करती है, जबकि एनएसएसओ डेटा कलेक्ट करता है एवरी 5 ईयर्स में। और तीसरा जो है क्लास, ये आप फुल फॉर्म याद कर लेना class, directorate general of employment and training DGET।
It is an apex organization for development and coordination of national level for the programs related to vocational training including women vocational training. हमारे देश में महिलाओं को वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाती है फ्री ऑफ कॉस्ट, लाइक सिलाई सिखाना, कढ़ाई बुनाई का काम, ये सारी चीज़ें, खादी का काम, and employment services. It has implementing the completing it has implementing the employment market information scheme over last 30 years. Employment market information, ठीक है, EMI फुल फॉर्म क्या है class? Employment market information scheme provide information about the structure of employment की ये लोग इन्फॉर्मेशन देते हैं किस टाइप का Employment कहाँ पे अवेलेबल है, कौन कौन सा ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर है, एजुकेशन प्रोफाइल एम्प्लॉय की क्या होनी चाहिए, ये सारी की सारी, इवन क्या क्या है एजुकेशन प्रोफाइल एम्प्लॉय की, किस सेक्टर में कौन कितना काम कर रहा है, ये सब चीज़ का डेटा कौन कलेक्ट करता है क्या? Directorate general of employment and training, DGET। तो तीन सोर्सेस हैं, एनएसएसओ, सेंसस और डीजीईटी। अब सरकार की जो पॉलिसीज हैं Employment जनरेशन पे, जरा ये पढ़ लेते हैं, और ये लास्ट टॉपिक है हमारा, और इसके साथ हमारा चैप्टर जो है वो फिनिश हो जाएगा। Government has taken many initiative. अब सरकार जो है बेरोजगारी खत्म करने के लिए क्या-क्या इनिशिएटिव अपना रही है, तो government has taken many initiative to generate employment, ensuring least minimal safety and job satisfaction. Since independence the union and state government have played an important role in generating employment और creating opportunity for employment generation. Government provide direct employment, सरकार बिल्कुल सीधा आपको Employment देती है by employing people in various department of administrative purposes. It also run industry, सरकार की इंडस्ट्री, होटल, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन और Employment डायरेक्टली टू वर्कर। तो क्लास सरकार एडमिनिस्ट्रेशन में और जो सरकारी कंपनीज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, सरकारी कंपनीज या फिर जो पब्लिक सेक्टर कंपनीज है उनमें सरकार डायरेक्टली आपको जॉब देती है। और इवन क्लास सरकार जो है वो जो Employment जनरेशन प्रोग्राम बनाती है, लाइक मनरेगा है, ठीक है, इसके अलावा क्लास जो प्रधानमंत्री का योजना, जितनी भी योजना हमने पढ़ी है, जो पॉवर्टी चैप्टर में पढ़ा था, वेज Employment, सेल्फ Employment, उसके थ्रू सरकार रोजगार देती है। सरकार देश में इंडस्ट्रीज को प्रमोट करती है, उनको लोन देती है, एक्सपोर्टर को प्रमोट करती है, ताकि जो है वो देश के जन-, Employment जनरेशन बढ़ सके। भैया देखो, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ आपको बुक से ही मिले, हर चीज़ बुक में लिखा हो। अगर मैं मानूँ तो अगर आपने आप आसपास के इन्वायरमेंट से कुछ उठा के लिखते हो तो टीचर ज़्यादा इंप्रेशन, अ, मतलब बढ़ेगा आपका और इंप्रेसिव मार्क्स आपको मिलेंगे। With increase in output of goods and services, government enterprise, private enterprise providing raw material to government enterprise. तो क्लास जो, अ, गवर्नमेंट एंटरप्राइज है उनको रॉ मटेरियल भी प्रोवाइड करती है प्राइवेट एंटरप्राइज, जिसकी वजह से प्राइवेट एंटरप्राइज में भी जॉब जो है वो बढ़ जाती है। सरकार क्या-क्या पॉलिसीज़ बनाती है? बेसिकली सरकार पॉलिसी बनाती है गरीबी हटाने का और बेसिक नीड जो है एम्प्लॉयज़ की या लोगों की पूरी करने का, जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट है उनके लिए काम करने का, सेल्फ Employment को प्रमोट करने का प्रोग्राम बनाए जाते हैं, class poverty elevation programme employment को हटाने के लिए, और इवन देश को ग्रोथ सरकार करती है देश में ताकि लोगों को रोजगार मिल सके। बेसिक जो है रोजगार ही, अगर रोजगार मिला तो सब चीज़ अच्छे से चलेंगी, इकोनॉमी अच्छे से चलेगी, तो उसके लिए सरकार जरूर काम करती है, बट जितना काम करती है वो सफिशिएंट नहीं है as compare to their demand. तो सेवन चैप्टर क्लास हमारा आज फिनिश हो गया और नेक्स्ट क्लास में एक नया चैप्टर पढ़ेंगे। तो यहाँ तक आप अच्छे से लर्न करके पूरा का पूरा याद कर लेना, ओके।